महाभारत एक्सप्रेस की इस यात्रा में अपने तमाम दर्शकों का मैं अखिलेश आनंद एक बार फिर से तिरुपती से स्वागत करता हूँ देखिये प्रचंड गर्मी है यहाँ पर धूप में खड़ा हो पाना बड़ा मुश्किल है इसलिए आप देख रहे हैं जो लोग यहाँ पर तमाम लोग इस बहस में हिस्सा लेने आये थे आसपास छाया देखकर इधर उधर बैटे हुए हैं जिनके पास में कुछ दिर के बा जा चुके हैं यात्रा जो शुरू ही थी तमिल नाडू से उसके बाद हम करना तक पहुँचे अभी हम आंदर प्रदेश में हैं तो यहाँ से जुड़ी खबरे तो विसलेशन के साथ आप तक हम पहुँचाते ही रहेंगे लेकिन एक बड़ा अपडेट दिल्ली से है वो ज किसे अर्विंद केजरिवाल के पीछे लामबद हैं धीपक रावत के पास मैं आपको लिए चलता हूं धीपक कुल मिलाकर जो ही अपडेट है जो खबर वहां से आ रही है इसका सीधा मतलब यहीं निकाला जाए कि अर्विंद केजरिवाल सलाखों के पीछे से भी CM बने रह अलगतर क्चितर का दिये जाएंगे कि अर्विंद केजरिवाल जी मुक्यमंत्री के पद्द से इस्तिफवा देदें अभी पूरा केंपेंश अलस myselfो essence जैसे लोगपाल के समय के जब लोगपाल पास नहीं हो पाया और मुख्यमंत्री जी पर दबाव बनाया गया कि इस्तीफा दीजिए और इस्तीफा दे दिया तो कहा कि भाग गए तो भारतिय जनता पार्टी की ये पॉलिसी रही है कि इस तरह से स्तीफा बनाया जाएगा एक ट्रैप बिचाया जाएगा मगर क्योंकि भावी ही मुख्यमंत्री जी से अब तिहार जेल में मिल पाएंगी उनसे उनकी बाचीत हो पाएंगी पार्टी की तरफ से वो ही संदेश ले जा सकती है जैसे ही घड़ी का काटा दो बहर ढाई पे आए बपीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए और ये हैं इनकी बहू पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गौन जब ये करें अपना फेवरिट शो फ्री टाइम पे आउन इनकी तरह आप भी देगे अपना फेवरिट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव आप अपने स्मार्ट टीवी पर एबीपी नियूज आपको रखे आगे